हाई दोस्तों जैहिन एक तर टेक्निकल कुछिंग में आपका स्वागत है आज अल्टरनेटर पार्ट टू के थर्टी एंसी क्यू इंपॉर्टेंट कुछिश्चन आपको बताने जा रहा हूँ हासा करता हूँ आपके यूपीपीसेयल विद्धुत पादन एंसीयल पता अन्य परिच्छों में इन थर्टी एंसी क्यू से अधिक से दिक कुछिश्चन आने की संबावना है चलिए दोस्तों प्रारम करते हैं प्रत्या वर्तक में बितरड गुड़क जिसको के डी की नाम से जानते हैं का अधिकता मान कितना होता है तो प्रत्या वर्तक का जो बितरड गुड़क होता है इसको KD के नान से जानते हैं और यह होता है KD equal to sin EM beta y2 upon EM sin beta y2 इस formula से इसको get किया जाता है और इसका मान हमेशा जो होता है अलिक्तम एक होता है तो यहाँ पर option आपका हो जाएगा सी सही अगला देखिए बित्रगुड़ां का मान KD equal to 1.00 होने पर दो निकटतम खांचों के मद्धे बित्रड कोंड beta का मान क्या होगा तो यह जब distribution factor है यह बित्रड गुड़ां या चोड़ाई या कुंडली गुड़ांक जो होता है इसका मान एकाई होने पर जो बित्रड या चोड़ाई गुड़ांक के लिए क्या सकते है अभी मैंने जैसे आपको बताया था कि के डी एक्वल टू सान एम बीटा बाई टू अपान एम साइन बीटा बाई टू अथात तीसरा उप्षन आपका सही है अगला देखिए अगला है पिच गुड़ांक को अन्य किस नाम से जाना जाता है तो पिच गुड़ांक जो होता है उसको पिच फ्रक्टर को के पी के नाम से भी देखते हैं के पी या के सी इन दोनों को पिछ गुलांक के नाम से जाना जाता है जो डिस्टिविशन ये बित्रड गुलांक जो होता है वो के डी होता है बित्रड गुलांक को बित्रड गुलांक को कुंडली गुलांक या चोडाई गुलांक इन नाम से भी जाना जाता है जबकि जो B option आपका right है अगला है जिया वक्री तरंग में वर्ग माध्य मूल मान और आउसत मान का अनपात क्या होता है RMS value और average value का जो ratio होता है उसको रूप गुडांग कहते हैं दोस्तों form factor या रूप गुडांग B option आपका सही हो जाएगा और इसका value जो होता है जिया वक्री तरंग के लिए 1.11 होता है और form factor को KF के द्वारा प्रिदसित किया जाता है इसका value यह होता है अगला जो क्रिष्ट गुडांक है क्रिष्ट गुडांक को peak factor के नाम से भी जाना जाता है और जयात वक्री तरंग के लिए क्रिष्ट गुडांक जो होता है K, K, P इसको इसका value जो होता है under root 2 या 1.414 यह होता है sine wave के लिए अगला है प्रित्या वर्तक में बिद्द बागवल E तथा आपरित्य में क्या सम्मन्द है जो प्रित्या वर्तक का बिद्द बागवल होता है देखिए दोस्तों जो अल्टरनेटर का EMF होता है E equal to 4.44 Kp, Kd, Phi, Phi, EF और T ये होता है तो यहाँ अगर सभी को कौंस्टेंट माल लिए जाए तो E हो जाएगा समान पाते EF, K C अपसन आपका सही होगा अगला निमने में प्रित्या वर्तक के बिद्द बागवल के लिए क्या सबते है कैसे की मैंने लिखा था अभी E equal to 4.44 Kp, Kd, Phi, EF, T ये प्रित्या वर्तक के लिए सही विद्द बागवल है जब यहाँ पर Z होता है तो यहाँ जेड के स्थान अगर यहाँ पर Z रहेगा तो यहाँ पर 2.22 होता है Z equal to 2T जब Z रहेगा विद्द बागवल में तो यहाँ पर 4.44 के स्थान पर 2.22 लेते हैं D option आपका सही होगा अगला आजकल किस प्रित्या वर्तक का प्रियोग लगबग नगड़े है तो दोस्तों सिंगल फेज प्रित्या वर्तक को यूज आजकल जो है लगबग नगड़े हो गया है पहला option सही होगा 2 फेज और 3 फेज के प्रित्या वर्तक प्रित्या वर्तक प्रित्या वर्तक हैं NMA से सबसे ज़्यादा प्रित्या वर्तक हैं 3 फेज 4 बयर सप्लाई आउट पुट देता है अल्टरनेटर और उसी से अन सिंगल फेज ले सकते हैं एक फेज एक न्यूटर लेकर के चलिए दोस्तों प्रित्या वर्तक हैं अगला है किस के निर्धारण का सक्ति गुड़क पर कोई प्रवाव नहीं पड़ता है तो यहाँ पर जो KVA होता है KVA के निर्धारण पर सक्ति गुड़क का कोई प्रवाव नहीं पड़ता है D option आपका सही होगा अगला है प्रतिया वर्तक का armature किस पदार्थ से बना होता है, यह होता है, ल्व runs गला है, लिख घञगा गए, है औहलु उसको सिलकान स्टील एक होता है, लगभग 5 परसंट होती है, अगला है बमर्धारा हानिया फ्लक्स घनतों के किस गातांग के समान पाती होती है जो बमर्धारा हानिया होती है इडी करेंट के नाम से इनको जाना जाता है इसको W E जो होती है वो किस गातांग एक्वल टू होता है हमारा यहां पर इटा B स्क्वेर B M स्क्वेर F स्क्वेर T स्क्वेर V वाट जो हानिया होती है लोग हानिया हों यह फिर तामर हानिया हों लोग हानिया में भमरदारा हानिया तथा हिस्टेशिस हानिया सभी का मतरक वाट होता है और इसमें पूछा गया है कि भमरदारा हानिया तथा ख्लक्स गनत B में क्या सम्मंद है तो यहाँ पर हो जाएगा सभी को कॉंस्टेंट अगरमान लिया जाए हो जाएगा we समान पाती दी एम स्क्वाइर तो मतलब घात दो के बराबर होती है बहुर धारा हानियों में उस तो यहां आप साही कर लेंगे यह जो अंडरूट टू लिखा है तो यहां पर टू हो जाएगा अगला है फ्लक्स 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 समान पाती होत दी सही नहीं है पहला सही है क्योंकि D में अगला था अगला है फलक्सचरण धारा के लगबग समानपाती होता है बी अप्सन इसका सही है अगला है आर्मेचर का प्रभावी प्रतरोध दिश्धारा की अपेच्छा परिवर्तित होता है तो आर्मेचर का प्रिभावी प्रित्रोद DC के पेच्छा कुछ बढ़ जाता है इसमें जो बढ़ता है वो गार लगबग 2.1.2 के आसपास जो DC का प्रित्रोद होता है वो AC के पेच्छा कम होता है 2.1.2 इतना कम होता है लगबग AC के पेच्छा DC का या फिर जो आर्मेचर होता है आर्मेचर को जब हम सप्लाई देते हैं तो DC सप्लाई देते हैं और यह जब प्रिचलन में मतलब प्रारम हो जाता है तो आर्मेचर के अंदर DC सप्लाई जनेरेट होती है यही सप्लाई होती जियावक के दितरंग होती है और इसमें हिटेसिस हानियों के लिए जो सब्सक्राइब है ओप्सन है आपका डी हिटेसिस हानिया जो होती है डबलू एच डबलू एच इकॉल टू इटा बी एम का पावर बन पाइंट 6 एफ वी यह होती है यहां पर यह अप्सन आपका सही होगा डी अगला है लौपत फिलक्स के लिए लौपत फिलक्स के लिए कम रिलक्टेंस या प्रितिस्टम प्रिदान करता है पहला अप्सन आपका सही होगा अगला है निम्न में प्रेरिकी प्रितिगात एक्सल के लिए क्या सब्ते है दोस्तों बेसिक एलेक्टिकल मैं आपको इसी ओमेगा एल और उमेगा का बैलो जो होता है वो 2 पाई एफ होता है तो यहां पर XL एक्वल टू 2 पाई एफ एल हो जाएगा और यह सभी रजिस्टेंस ओम हो इसका मात्रक होता है तो डी ओप्सन आपका सही हो जाएगा इसके स्थान पर यदी XC पूछा जाए XC प्रेर की धारती प्रतिगात अगर पूछा जाए यह होता है XC एक्वल टू 1 अपाउं ओमेगा सी यह फिर इसी को हम लोग लिख सकते हैं वन अपाउं टू पाई YFC ओम में इसका भी मात्रक होगा अगला है छोटी मसीनों के लिए नियमन ग्याद करने की कौन सी विदी सुविधा जनक है तो प्रिटेच लोड भीदी छोटी मसीनों का voltage regulation गयाद करने की प्रिटेच लोड भीदी सबसे अची वीदी है और बड़ी मसीनों में बड़ी मसीनों का जो नियमान इस वीदी से अगर गयाद करते हैं तो ये खर्चा थोड़ा से ज़ादा आ जाता है इसलिए इस विदी का उपयोग बड़ी मसीनों में नहीं किया जाता है बड़ी मसीनों में सुनने लोड या पाटियार विदी या फिर MMF या MPR टरन विदी का उपयोग बड़ी मसीनों के रेगलुईशन गयाद करने के लिए किया जाता है छोटी मशीनों के लिए प्रतिय चलोड भी दी होती है पहला उप्शन से यह अगला प्रतिय वर्तक का एकाई सक्ति गुड़क पर नियमन का मान हो सकता है 18 नमबर का आपका 10 से 15 परसेंट होता है इसको याद रखना दोस्तों अगला है प्रतिय वर्तक का पस्च गामी सक्ति गुड़क पर बोल्ड़ता नियमन का मान हो सकता है यह होता है 35% 19 का 35% होता है अगला है प्रतिय वर्तक में अगर गामी लोड सक्ति गुड़क पर बोल्ड़ता नियमन होगा अगर देखिए दोस्तो इसको बताते हैं आपको याद हो जाए गवड़ी आसानी से एक चत्व थांस बनाएए एक चत्व थांस बनाएंगे तो इसमें यह होता है प्लस प्लस और यह होता है मैंनस मैंनस इधर होता है आपका XC और इधर होता है आपका XL या फिर इधर होता है VL और इधर होता है VC इधर होती है धारा ये होते हैं एंगिल थिटा ये भी एंगिल होगा थिटा अब यहाँ पूछा गया है सकती गुड़क प्रत्यावरतक में अगरगामी लोड सकती गु हम हमी मतलब करेंट आगे होगा जब करेंट आगे होगा दो सक्ति worldview जो करेंट हेहर самые मतलब हमें होगा यह 20 प्षिन जन्जेश जो थे स्थन पर किर सुद्थ मतलब धरा ट्यक्यें हैं stereo लोड मतलब होता है धारा तो धारा जब पीछे है धारा जब पीछे है जब धारा पस्चिगामी होगी तो सक जो बोल्टेज नियमन होगा धनात्मक होगा सी अपसन आपका सही है अगला है निम्न में प्रत्या वर्तक के बोल्टा नियमन के लिए क्या सत्य है प्रत्या वर्तक के बोल्टा नियमन के लिए पहला अपसन आपका सही है परसेंटेज नियमन एककल टू ए0 मैंस वी एपान वी इंटू हंड्रेड होता है यहांपर लेकाली प्रतिवादा बीदी के द्वारा किसे ग्याद किया जाता है तो अभी उपर कुश्चन में था इसके द्वारा regulation को ग्याद किया जाता है अगला है यदि कोई प्रतियावर्ट तक धनात्मक नियमन पर कारे कर रहा है तो इसका load सक्तिगुलक होगा जैसे के भी बताये थे अगर धनात्मक पर होगा तो पस्च गामी होगा सक्तिगुलक अगर रडात्मक होगा तो अगर गामी मत्रब उल्टा उल्टा चलता है इसमें तो पहला option आपका सही होगा 23 का अगला प्रत्यावर्तक के आर्मेचर का प्रत्रोद ग्याद करने के लिए किस बिदी का उप्योग नहीं किया जाता है तो प्रत्यावर्तक का आर्मेचर प्रत्रोद जो होता है वो बहुत कम अतिनिम्न होता है इसलिए यहां पर हम मेगर का उप्योग नहीं करेंगे क्योंक कोम या पॉइंट में प्रित्रोध होता है आर्मिचर का इसलिए इन तीनों एमिटर बॉल्ट मीटर विदी विटिश्टान से तू और केलविन ब्रिज इनका सबका अलपमान के प्रित्रोध यहत करने के लिए किया जाता है यहां पर आप्शन डी आपका सही होगा अगला है तो अच्छिक प्रिभाव के कारड़ गत्सी लवस्ता में आर्मिचर का प्रिभावी प्रित्रोध कितना बढ़ जाता है तो यह होता है बीस से साट परसेंट आपका बी अप्शन सही होगा अगला है निम्न में प्रतियावर्तक का प्राथमिक चालक हो सकता है तो अल्टरन की रूप में उपयोग नहीं कर सकते हैं अल्टरनेटर में आता है एक्साइटर जो है वो फ्रास्मिक चालक होता नहीं है यह उतिजन का कार्यों करता है तो पहला आपका सही होगा अगला है कार्बन ग्रेफाइड बुरसों के लिए कितनी बोल्ट प्रति बुरस लेते हैं क तेन बोल्ट हो जाएगा अगला धातु के रिफाइट बुर्सों के लिए संपर्क बोल्टता पात कितना लेते हैं तो ये धातु के लिए जो होता है 28 का C 0.25 बोल्ट प्रती धुरूग अगला है निम्न में कौन सी हानिया सीधे ही ग्यात नहीं की जा सकते हैं तो इस्ट्रे हानिया जो होती हैं उनको सीधे ही ग्यात नहीं की जा सकता है 29 का A option आपका सही हो जाएगा इस्ट्रे हानिया ग्यात नहीं की जा सकते हैं सीधे ही इनका कीवल अनुमान लगाया जा सकते हैं वाकि लोग हानिया या अंत्रक हानिया और ताम रहानिया इनको सबको ग्यात की जा सकता है अगला है तीन कला प्रतिया वर्तक में संपूर ताम रहानिया जो होती है वो थ्र हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप अपने मित्रों में सेयर करिए सब्सक्राइब यूं लाइक करिए और अगर आप लाइक करेंगे सब्सक्राइब करेंगे सेयर करेंगे तो हमारा मोटिवेशन और बड़ेगा और मैं अच्छे सचे वीडियो आपको कंटिन्यू प्रोवाइड खरवाता रहूंगा हाँ दोस्तो इस वीडियो का फीडियाइप आपको यह दी देखना है कुछ सॉल्व करना है तो हमारे ATC Electrical टेलिग्राम चैनल पर उपलब्द है तो इसको देख सकते हैं आप थैंक यू